सो Students, आप लोग की डिमांड पर आज हम अपने क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश पेपर के Section b की सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं। जी स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं Section b, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पोर्शन है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, वीडियो को बीच में बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा, क्योंकि ये डिमांडिंग वीडियो है और आप लोग की डिमांड पर ये मैं वीडियो लेकर आ रहा हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले बात कर लेते हैं Section b के बारे में। ये जो Section b है ये हमारा Writing skills होता है। क्या होता है बच्चों? Writing skills होता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है। अब जो Writing skills आपका आएगा ये पूरा का पूरा आपका ट्वेल्व मार्क्स का आएगा। कितने मार्क्स का आएगा? ट्वेल्व मार्क्स का आएगा। आप सभी को पता है कौन से क्वेश्चंस आपके ट्वेल्व मार्क्स में पूछे जाएंगे। इसमें से आज हम कवर करने वाले हैं फोर मार्क्स के क्वेश्चन को। जी हाँ, चार नंबर का आपका जो क्वेश्चन आएगा एडवर्टाइजमेंट, पोस्टर या Notice, इसको आज हम डिटेल में समझने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ जो आपका फोर मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, मतलब कि Section b का आपका जो पहला क्वेश्चन होगा उसमें आपका एडवर्टाइजमेंट आएगा या फिर आपका पोस्टर आएगा या फिर आपका Notice आएगा। मतलब कि इन तीनों में से कोई दो क्वेश्चंस आएंगे और करना आपको एक रहेगा। अब क्या हो सकता है कि एडवर्टाइजमेंट के और में आपको पोस्टर दे सकते हैं या फिर एडवर्टाइजमेंट के और में आपको Notice दे सकते हैं, ठीक है, या फिर Notice के और में पोस्टर आ जाए, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है, या Notice के और में आपका एडवर्टाइजमेंट आ जाए। तो ओवरऑल इन तीनों में से कोई दो क्वेश्चंस आना है और आपको दो में से सिर्फ एक करना है। करना क्या है आपको? सिर्फ एक करना है, उसी के आपको फोर मार्क्स मिलेंगे, उसी की ये मेहनत की जा रही है, ठीक है। चार नंबर आपको मिलेंगे। मैं आपको तीनों ही डिटेल में एक्सप्लेन करा देता हूँ, तीनों की आपको फॉर्मेट बता देता हूँ, तीनों के तरीके बता देता हूँ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी बता देता हूँ जो आपके हमारे एग्जाम्स में पूछे जाने के चांसेस ज़्यादा हैं, ठीक है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। सो स्टूडेंट, सबसे पहले समझ लेते हैं एडवर्टाइजमेंट को। देखिए, एडवर्टाइजमेंट का मतलब होता है विज्ञापन। ये आपने टेलीविज़न पर देखे होंगे, इसके अलावा आपने पंपलेट्स में या फिर न्यूज़पेपर में भी आपने बहुत सारे एडवर्टाइजमेंट को देखा होगा कि क्लासीफाइड वाला जो पेज रहता है न्यूज़पेपर का, वो विज्ञापन से भरा पड़ा रहता है। तो हमारा जो टॉपिक है, जो एडवर्टाइजमेंट, ये वही है जो कि न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजमेंट दिए जाते हैं, जो कि आपके सिलेबस में है। तो उसी एडवर्टाइजमेंट के बारे में हम बात करेंगे जो न्यूज़पेपर में दिया जाता है, ठीक है। अब देखिए, यहाँ पर हम जो एडवर्टाइजमेंट वाला जो क्वेश्चन होता है उसमें किस तरह से क्वेश्चंस आते हैं, किस टॉपिक्स रहते हैं जिनको हम कवर करेंगे। तो देखिए, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है for sale वाला। जी हाँ, for sale वाला क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछा जाता है हमारे Section b के एडवर्टाइजमेंट से। तो for sale का मतलब होता है बिक्री के लिए। जी हाँ स्टूडेंट, फॉर मतलब के लिए, सेल मतलब होता है बेचना या बिक्री। तो ओवरऑल for sale का मतलब होता है बिक्री के लिए। इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे कि for sale वाले एडवर्टाइजमेंट को किस तरह से डिजाइन किया जाता है, इसका फॉर्मेट क्या होता है, लिखने का तरीका क्या होता है, ये मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। फिलहाल अभी आप इतना समझ लीजिए कि आपका for sale वाला क्वेश्चन।
दोस्तों, मुझे पता है आप सब परेशान हो, सीबीएसई ने पैटर्न बदल दिया है हमारा, बट टेंशन मत लीजिए। मज़े की बात यह है कि पूरा पैटर्न ऑब्जेक्टिव हो गया, इसलिए हमें करनी है सिर्फ और सिर्फ मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस। तो ये एक ऐप है Filo, चलो पहले डाउनलोड करो, अब आपको इस प्रैक्टिस सेक्शन में जाना है और सारे सब्जेक्ट्स के क्लास ट्वेल्थ और क्लास टेंथ दोनों ही के स्टूडेंट्स के लिए ये एक बनी हुई है पूरे एग्जाम एनवायरनमेंट की फीलिंग के साथ। इस मॉक पेपर में टाइमर भी लगा हुआ है, तो आपको टेस्ट के एंड पर पता चल जाएगा कि कौन सा सवाल आपने सही किया और कौन सा गलत। हर टेस्ट की अपनी रिपोर्ट जनरेट होती है। दूसरी और ज्यादा इंपॉर्टेंट बात, जिस भी क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम हुई उसे इमीडिएटली आप इस ऐप पर एक्सपर्ट ट्यूटर से पूछ सकते हो और 60 सेकंड्स के अंदर एक ट्यूटर आपके साथ लाइव कनेक्ट हो जाएगा और आप अपना कंसेप्ट क्लियर कर लो। अभी इंस्टॉल करो और इस बार बोर्ड में आप 100% स्कोर टारगेट करोगे।
एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। इसके बाद देखिए सेकंड क्वेश्चन आता है लॉस्ट एंड फाउंड। इसका मतलब होता है खोने और मिलने के लिए। लॉस्ट मतलब होता है खोना, फाउंड मतलब होता है मिलना, मतलब कि कोई चीज़ खो गई है या फिर कोई चीज़ मिल गई है, इसके लिए भी क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, लॉस्ट एंड फाउंड। इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम थर्ड नंबर का, जो है हमारा रिक्वायर्ड, मतलब कि आवश्यकता के लिए। तो आवश्यकता के लिए भी विज्ञापन दिया जाता है, मतलब कि जॉब पर हायर करने के लिए, रिक्वायर्ड के लिए, एक आवश्यकता के लिए विज्ञापन दिया जाता है न्यूज़पेपर में। इसके बाद फोर्थ वाला जो आपका क्वेश्चन का टॉपिक रहता है वांटेड, मतलब कि चाहिए। ये मैट्रिमोनियल से रिलेटेड रहता है, मतलब कि वर चाहिए या वधू चाहिए, ग्रूम वांटेड या फिर ब्राइड वांटेड, इसको भी हम कवर करेंगे। इसके बाद आपका फिफ्थ नंबर का टॉपिक रहता है टू लेट, मतलब कि किराए से देना है। टू लेट मतलब कि किराए से देना है, मतलब रेंट पर आपको देना है, किराए से देना है। तो ये जो टॉपिक्स हैं आपके वन से लेकर फाइव तक, इनमें से ही आपका कोई ना कोई एक एडवर्टाइजमेंट आता है। पहला मतलब for sale, lost and found, required, wanted, to let. अब आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, या फिर मैं आपको इसकी पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। क्लियर हो ना, मतलब कि आपका एडवर्टाइजमेंट जो आएगा उनमें से जो टॉपिक्स रहते हैं, इन टॉपिक्स में से कोई भी एक एडवर्टाइजमेंट आपका पूछा जा सकता है। और मैं आपको क्लियर कर दूं, सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछा गया है वो क्वेश्चन आपके for sale वाले ही पूछे गए हैं। जी हाँ, for sale वाले पूछे गए। अब मैं वन बाय वन सारे ही एग्जाम्पल्स आपको बता देता हूँ, इन सभी के मैं आपको इंपॉर्टेंट और वन वन टॉपिक आपको कवर करा देता हूँ, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं, तो सबसे पहले हम बात करते हैं for sale के बारे में, ठीक है। तो देखिए for sale वाला अगर आपका क्वेश्चन आता है तो आपको किस तरीके से डिजाइन करना है, किस तरीके से आपको एडवर्टाइजमेंट को राइट करना है for sale वाला। तो for sale का मतलब बिक्री के लिए, जैसा कि हमने आपको पहले ही बता दिया है। तो देखिए आपको करना क्या होगा, इसके लिए कुछ रूल समझ लीजिए, इसके नियम जान लीजिए कि for sale वाले एडवर्टाइजमेंट को डिजाइन करने के लिए आपको करना क्या रहता है। सबसे पहले हेडिंग for sale लिखते हैं। तो करना क्या होगा, आपको सबसे पहले हेडिंग for sale लिखना होगा, लेकिन एक बॉक्स बनाकर। जी हाँ, ये जो एडवर्टाइजमेंट ड्रा करेंगे आप, एडवर्टाइजमेंट के लिए आपको पहले एक बॉक्स बनाना होगा और उस बॉक्स में आपको सबसे पहले हेडिंग लिखना होगी for sale, क्योंकि क्वेश्चन में ही आपको दिया जाए, दिया जाएगा ना कि for sale का एक एडवर्टाइजमेंट डिजाइन करिए, किसी भी चीज़ को बेचना है। तो सबसे पहला काम आपको स्टूडेंट करना क्या है, आपको सबसे पहले हेडिंग लिख देना है for sale, ठीक है। टॉप में आपको हेडिंग for sale लिख देना है, सिर्फ इंग्लिश में लिखना है, हिंदी में बिल्कुल नहीं लिखना है। सारी चीज़ें आपको इंग्लिश में लिखना है, हिंदी का यूज़ नहीं करना है, ठीक है। तो पहले आपको हेडिंग लिख देना है for sale, इतना आपने कर लिया। इसके बाद देखिए आपको करना क्या होगा, बेचने वाली वस्तु का नाम, कंपनी का नाम, मॉडल नंबर, उसका बाहरी विवरण। तो बेचने वाली वस्तु का नाम आपको राइट करना है, मतलब ये भी आपको क्वेश्चन में दिया जाएगा कि आपको क्या थिंग बेचना है, क्या प्रोडक्ट आपको सेल करना है, वॉशिंग मशीन बेचना है, स्कूटी बेचना है, रेफ्रिजरेटर बेचना है, तो उस वस्तु का नाम आपको for sale के नीचे आपको लिखना होगा जो प्रोडक्ट आपसे बिकवाया जा रहा है, ठीक है। अब इसमें हाउस होल्ड गुड्स भी हो सकती है, जैसा कि ज़्यादा क्वेश्चन आता है हाउस होल्ड गुड्स वाला, तो इसमें दो तीन आइटम्स आपको बेचना होंगे, तो उनके नेम आपको मेंशन करना है। और अगर सिंगल आपको चीज़ बेचना है, मतलब वॉशिंग मशीन बेचना है या फिर रेफ्रिजरेटर बेचना है, तो वो नाम आ जाएगा, ठीक है। तो पहला काम आपको करना है for sale, उसके नीचे आपको बेचने वाली वस्तु का नाम लिखना है। देन आपको कंपनी का नेम लिखना है, मतलब कि जो थिंग आप बेच रहे हैं, जो चीज़ आप बेच रहे हैं उसकी कंपनी का लिखना है। एलजी कंपनी है, सैमसंग है, वा, मतलब वॉशिंग मशीन है, तो वो कौन सी कंपनी की है, या फिर जो स्कूटी है कौन सी कंपनी की है, तो आपको उस कंपनी का नेम लिख देना है, ठीक है। देन आपको लिखना है मॉडल नंबर, मॉडल नंबर भी आपको लिखना है। इसके अलावा देखिए उसका आपको बाहरी विवरण लिखना है, जो चीज़ आप बेच रहे हैं, मतलब कि उसका कलर क्या है, कलर के साथ साथ आप मेंशन करिएगा साइज़, क्या कलर है भाई, किसी भी चीज़ को आप बेच रहे हैं कलर क्या है, जैसे कि वॉशिंग मशीन है तो वॉशिंग मशीन वाइट कलर की है या फिर इसके अलावा किसी दूसरे कलर की है, साइज़ कितना है इसका, फीचर्स बताइए, कंडीशन बताइए, वारंटी बताइए, गारंटी पीरियड बताइए और रेट रीजनेबल बोलिए, रेट रीजनेबल बोलिए, क्योंकि ये जो चीज़ें बेचना है ये हमें सेकंड हैंड चीज़ें बेचना है। कौन सी बेचना है? फर्स्ट हैंड में हमको सेकंड हैंड चीज़ें बेचना है। तो देखिए कॉमन सेंस की बात है कि कोई भी आपका सामान है, अगर आप खुद भी बेचना चाहेंगे तो भाई ये इन्फॉर्मेशन तो आप देंगे, जो कस्टमर होगा, जो चीज़ खरीदने के लिए इंटरेस्टेड है उसको आप ये बताएंगे कि भाई जो आइटम आप बेच रहे हैं उसका नाम क्या है, कंपनी का नाम क्या है, मॉडल नंबर क्या है, या उसका साइज़ क्या है, कलर क्या है। अगर आप भी कोई आइटम को खरीदेंगे तो आप भी ये चीज़ों को जानेंगे ना, पहले पता करेंगे ना भाई कि क्या बेचना है, उसके बाद कौन सी कंपनी है, मॉडल नंबर क्या है, क्वालिटी कैसी है, वारंटी पीरियड है या गारंटी पीरियड है, राइट क्या है, ये सारी चीज़ें होती हैं। तो बस ये सारी चीज़ों को आपको मेंशन करना है। इसके बाद आपको मेंशन करना होता है बेचने का कारण। जी हाँ, बेचने का कारण आपको रीज़न भी बताना होता है आप क्यों बेचते हैं, और रीज़न भी आपको क्वेश्चन में दिया जाता है कि जैसे owner shifting to another city, तो आप अनदर कंट्री या फिर अनदर सिटी, तो ये बेचने का आपका रीज़न हो सकता है, या फिर आप कोई दूसरा आइटम खरीदना चाह रहे हैं इसलिए आप बेच रहे हैं, तो ये भी आप रीज़न मेंशन कर सकते हैं। तो बेचने का कारण मतलब कि आपको सेलिंग का रीज़न मेंशन करना होता है। इसके बाद देखिए लास्ट में आपको करना होता है owner name and contact number, मतलब कि जो एडवर्टाइजमेंट निकलवा रहा है, जो पब्लिश कर रहा है एडवर्टाइजमेंट, जो विज्ञापन दे रहा है, वो बंदा कौन है, उसका नेम आएगा, मतलब कि ऑनर नेम, मतलब कि मालिक का नाम, और कॉन्टैक्ट नंबर, क्योंकि जो बंदे आपसे खरीदना चाहेंगे, जो इंटरेस्टेड हैं आपके विज्ञापन को जो रीड कर रहे हैं, देख रहे हैं न्यूज़पेपर में, वो आपसे कांटेक्ट कैसे करेंगे। कांटेक्ट के लिए आपको कांटेक्ट नंबर देना होगा, तभी जाकर वो आपसे कांटेक्ट करेंगे कि हाँ भाई हम इंटरेस्टेड हैं, आपका हमने एडवर्टाइजमेंट देखा है और हम ये चीज़ों को खरीदना चाहते हैं, ठीक है। तो कॉन्टैक्ट नंबर आपको मेंशन करना होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना है, इन चीज़ों को कवर करते हुए हमें एडवर्टाइजमेंट डिज़ाइन करना होता है। इसका भी आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जल्दी से आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं फर्स्ट जो क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा जो पूछा जाता है वो हमारा ये क्वेश्चन आपके सामने रहा। मैं आपको क्वेश्चन को रीड करके बताता हूँ, फिर इसके बाद हम इसका आंसर भी देखेंगे। देखिए यहाँ पर कहा जा रहा है your father has been transfer to another city, मतलब कि आपके फादर का दूसरे शहर में ट्रांसफर हो गया है। You want to sell certain household goods, मतलब कि आप कुछ निश्चित वस्तुओं को बेचना चाहते हैं। हाउस होल्ड गुड्स का मतलब होता है घरेलू वस्तुएं, थिंग्स भी बोला जाता है। आप घरेलू वस्तुओं को बेचना चाहते हैं। रीज़न क्या बता रहे हैं यहाँ पर, रीज़न देखिए, रीज़न ये बोल रहे हैं आपके फादर का ट्रांसफर हो गया है अनदर सिटी, दूसरे शहर में ट्रांसफर हो गया है, तो बेचने का रीज़न आपको मिल गया, ठीक है, ट्रांसफर हो गया है, ठीक है। क्या है भाई, you want to sell certain household goods, तो बेचना क्या चाहते हैं, आपको थिंग्स का नेम भी पता चल गया भाई, हाउस होल्ड गुड्स बेचना है। क्या बेचना है, हाउस होल्ड गुड्स मतलब घरेलू सामान आपको बेचना है, ठीक है। अब क्या कह रहे हैं, डिजाइन अ सूटेबल एडवर्टाइजमेंट, मतलब कि आपको एक विज्ञापन डिजाइन करना है।
और लोकल न्यूज़पेपर में पब्लिश करना है। तो किसका है ये? टू सेल, मतलब यहाँ पे सेल लिखा हुआ है, मतलब for sale का हो गया। आपको पता चल गया है कि ये विज्ञापन है और किस चीज़ के संबंध में, for sale के लिए, बेचने के लिए। और आपको लोकल न्यूज़पेपर में, देखिए यहाँ पर लोकल न्यूज़पेपर लिखा हुआ है ना, मैंने भी आपको बताया था ये न्यूज़पेपर में विज्ञापन दिया जाता है, वो विज्ञापन है आपके सिलेबस में, ठीक है। क्लियर हुआ क्वेश्चन? ओके, अब देखते हैं हम किस तरीके से डिज़ाइन करेंगे। तो देखिए ये हमने डिज़ाइन किया हुआ है। सबसे पहले हमने यहाँ पे हेडिंग लिख दी है for sale, जी हाँ। और ये बॉक्स हमने बनाया है, तो बॉक्स आपको बना लेना है, ड्रा कर लेना है, पेंसिल मतलब आपके पेन का यूज़ करके आपको बॉक्स ड्रा करना है, बढ़िया स्केल से आप बॉक्स बनाइएगा। तो स्टार्टिंग में हमने यहाँ पे ले लिया for sale, मतलब के बिक्री के लिए, ठीक है। अब हाउस होल्ड गुड्स से नेम तो नहीं बताए गए थे, अगर नेम बताते तो फिर हम उन्हीं चीज़ों का यूज़ करते जो नेम्स यहाँ पे बताए जाते हैं, मतलब कि आपको एलईडी बेचना है या फिर वॉशिंग मशीन बेचना है, रेफ्रिजरेटर बेचना है, नेम मेंशन नहीं है तो आप अपनी तरफ से मन से लिख दीजिए, ठीक है। तो देखिए हमने लिख दिया one coloured TV, one colour television, LG company का नाम हमने लिख दिया एलजी, फ्लैट स्क्रीन बता दी, कंडीशन हमने बोल दी good condition, under warranty period, warranty period में इसके बारे में हमने कुछ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा दी, ठीक है। इसके बाद देखिए वन वॉशिंग मशीन, तो एक वॉशिंग मशीन भी बेच रहे हैं, कंपनी नेम बता दिया भाई, वीडियोकॉन है, इसका कलर बोल दिया वाइट कलर्ड है, गुड कंडीशन है, अंडर वारंटी पीरियड है, ठीक है। इसके बाद एक आइटम और बेच लेते हैं हम, रेफ्रिजरेटर, गोदरेज कंपनी का है, कैपेसिटी हमने बोल दी 200 लीटर, गुड कंडीशन है, अंडर वारंटी पीरियड, ठीक है। तो ये हमने वन टू थ्री, मतलब कि एक तो हमने टेलीविज़न ले लिया, एक वॉशिंग मशीन ले ली, एक रेफ्रिजरेटर ले लिया, ठीक है। तीनों के बारे में हमने थोड़ी थोड़ी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा दी। अब हमने यहाँ पे रीज़न लिख दिया owner shifting to another city, ठीक है, owner shifting to another city. और यहाँ पर हम एक पॉइंट और बढ़ा सकते हैं, रेट रीजनेबल, मतलब कि रेट यहाँ पे नहीं लिखे तो हम रेट भी यहाँ पे लिख देंगे, तो आप यहाँ पे इसको बढ़ा दीजिएगा, आप लिख दीजिएगा रेट रीजनेबल, तो यहाँ पे आप रेट वाला पॉइंट भी बढ़ा दीजिएगा, रेट रीजनेबल, ठीक है। इसके बाद हमने लिख दिया कॉन्टैक्ट सून, और यहाँ पर हमने ऑनर का नेम लिख दिया है, ठीक है। और यहाँ पर हमने कॉन्टैक्ट नंबर डाल दिया है, बस हो गया डिज़ाइन। तो इस तरीके से हमें एक एडवर्टाइजमेंट को डिज़ाइन करना है और यहाँ पर इसको बॉक्स को बंद कर देना है, क्लोज कर देना है, ठीक है। तो इसकी मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा कि किस तरीके से इसको डिज़ाइन किया गया है, यहाँ पर पहले देख लीजिए, पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी, ठीक है। क्लियर है ना स्टूडेंट्स, समझ में आ रहा है ना, समझ में आ रहा है, रटना नहीं है, समझना है। अब देखिए अगर हाउस होल्ड गुड्स ना देकर वो सिंगल कोई आइटम कहने का बेचने का है, जैसे कि वो कहें कि आपको सिर्फ वॉशिंग मशीन बेचना है, क्या बेचना है बच्चों, आपसे कहें कि सिर्फ वॉशिंग मशीन बेचना है, तो वॉशिंग मशीन बेचने के लिए सिर्फ आपको वॉशिंग मशीन के बारे में जानकारी देना है। तो वॉशिंग मशीन के बारे में आप जानकारी देंगे तो क्या करेंगे, सबसे पहले आप हेडिंग लिख देंगे for sale, और यहाँ पर सिर्फ आपका यहाँ पे वॉशिंग मशीन आ जाएगा, उसके बारे में कंपनी नेम आ जाएगा, जैसे कि ये वॉशिंग मशीन मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, तो इस सिंगल वॉशिंग मशीन बेचना है, तो आप ऊपर हेडिंग लिख देंगे वॉशिंग मशीन, वीडियोकॉन है, वाइट कलर्ड है, ठीक है। इसके बाद फुली ऑटोमेटिक है, गुड कंडीशन है या एक्सीलेंट कंडीशन आप बोल सकते हैं, अंडर वारंटी पीरियड मतलब कि वारंटी में है, राइट रीजनेबल है, और बेचने का रीज़न लिख दिया, owner shifting to another city, और कॉन्टैक्ट नंबर और कॉन्टैक्ट पर्सन का नेम। बस इसके बारे में इन्फॉर्मेशन हो जाएगी, इजी है ना, बन जाएगा। टेलीविज़न बेचना है तो उसके बारे में बता दिए कितने साइज़ का है, टीवी बेच रहे हैं, फ्लैट स्क्रीन है, कौन सी कंपनी की है, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कराना होता है, तो ईजिली आपसे बन जाएगा। एडवर्टाइजमेंट में आपको for sale वाले एडवर्टाइजमेंट को डिज़ाइन करने में बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं जाएगी। मैं जो आपको तरीका बता रहा हूँ अगर आप इसको फॉलो करते हैं तो, ठीक है। आगे बढ़े, ओके। अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट लॉस्ट एंड फाउंड वाले क्वेश्चन को। तो देखिए लॉस्ट एंड फाउंड वाला क्वेश्चन आपका ये है, इसमें कहना है you have lost your bag, आपका एक बैग गुम गया है, लॉस्ट हो गया है मतलब खो गया है। कैरिंग योर डॉक्यूमेंट्स, आप उसको, उसमें डॉक्यूमेंट्स को कैरी करके ले जा रहे थे, कहाँ पर, बस में, ठीक है, बस में कैरी कर रहे थे और वो जो आपका बैग था वो गुम गया है। ड्राफ्ट एडवर्टाइजमेंट आपको बनाना है और इसको लोकल न्यूज़पेपर में आपको पब्लिश करना है, ठीक है। तो देखिए करना क्या होगा, अब हमारी जो हेडिंग होगी वो होगी हमारी लॉस्ट एंड फाउंड, मतलब कि लॉस्ट एंड फाउंड हम लिख देंगे, ठीक है। ओनली हम लॉस्ट भी लिख सकते हैं क्योंकि लॉस्ट एंड फाउंड वाले कॉलम जो आता है उसमें लॉस्ट एंड फाउंड लिखा जाता है, ओनली लॉस्ट भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब हमने क्या लिखा है, अब एक has been lost in a local bus, एक बैग है लोकल बस में गुम गया है, ऑफ यूपी, अब यूपी एमपी ये चेंज कर सकते हो भाई, यूपी की है या फिर एमपी की है। रोडवेज कंटेनिंग इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स, उसमें इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है। हुसोएवर फाइंड्स इट, जिस किसी को भी ये मिलता है kindly contact to return it, आपसे अनुरोध है कि कृपया इसको रिटर्न करने के लिए हमसे कांटेक्ट करें। ऑन द फॉलोइंग नेम, इस नेम पर, इस एड्रेस पर हमसे कांटेक्ट करें। तो यहाँ पर नेम दे दिया है राम मोहन, मतलब राम मोहन का बैग गुमा हुआ है। मोबाइल नंबर, इस नंबर पर फ़ोन लगा लें, एड्रेस ये है, यहाँ पर आकर आप इनसे कांटेक्ट कर लें या फिर फ़ोन लगाकर इनको बोल दें कि भाई हाँ हमें मिला हुआ है और ये आपने डेट लिख दी, ठीक है। तो इस तरीके से आपको लॉस्ट एंड फाउंड का एडवर्टाइजमेंट डिजाइन करना है। जो आइटम आपका गुमा है बस उसके बारे में इंफॉर्मेशन दे देना है, कब गुमा है, कहाँ गुमा है, बस और नेम बता दीजिए, ठीक है, बन जाएगा इजीली, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब देखिए देखते हैं रिक्वायर्ड वाला। रिक्वायर्ड वाला तो सबसे ज़्यादा ईजी होता है। रिक्वायर्ड वाला भी आपका टॉपिक है, तो रिक्वायर्ड मतलब होता है आवश्यकता है। अब आवश्यकता है मतलब कि नौकरी देना चाह रहे हैं और नौकरी के लिए देने के लिए न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजमेंट दिया जा रहा है कि भाई आवश्यकता है। अब आवश्यकता है भाई कहाँ है, इसके लिए भी देखो आवश्यकता वाले को, रिक्वायर्ड वाले को आपको कैसे कवर करना है। देखिए रिक्वायर्ड में पहले तो प्लेस का नेम भाई किस जगह पर है, पोस्ट क्या है, सैलरी कितनी देंगे, सैलरी कितनी देंगे, एज क्राइटेरिया क्या है, ठीक है, ये मोटी मोटी बातें होती हैं, मतलब कि कहाँ पर है, ठीक है, उसके बाद पोस्ट क्या है, किस पोस्ट के लिए रिक्वायरमेंट है, सैलरी भाई कितनी दी जाएगी, एज, इसके बाद एक क्वालिफिकेशन क्या होता है, एक आपका क्वालिफिकेशन क्या मांगा है, क्वालिफिकेशन, ठीक है, क्वालिफिकेशन भी पूछ सकते हैं। क्वालिफिकेशन के बाद आपसे एक्सपीरियंस पूछ सकते हैं कि भाई एक्सपीरियंस कितना है, फ्रेशर चाहिए या फिर एक्सपीरियंस होल्डर चाहिए, तो ये इन्फॉर्मेशन दी जाती है आपके क्वेश्चन में, बस उसी को सेट कर देना है, वो आपका आंसर बन जाता है, ठीक है। तो देख लीजिए यहाँ पर क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन दिया जा रहा है with the help of the description given below prepare an advertisement in a suitable box in title required, ठीक है। टाइटल उन्होंने बोल दिया कि भाई रिक्वायर्ड, और यहाँ पे ये क्वेश्चन आपको दे दिया है, मतलब कि आईटी प्रोफेशनल कंपनी में जॉब है, फुल टाइम चाहिए और सी प्लस प्लस का नॉलेज होना चाहिए, दो से लेकर तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, एज तीस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, not more than thirty, salary five figures में दी जाएगी, मतलब कि मिनिमम टेन थाउजेंड तो आपको दी जाएगी, पीएम मतलब होता है पर मंथ, और कॉन्टैक्ट नंबर है और director caste and company Bhopal को। तो हमने यहाँ पर लिख लिया है रिक्वायर्ड, और पूरा का पूरा जो आपका क्वेश्चन था वो यहाँ पे उतर गया। देख लो वो सारी चीज़ें हमने यहाँ पर लिख दी हैं, क्योंकि इन्फॉर्मेशन तो हमें देना है ना, बस वो जानकारी आपने यहाँ पे प्रोवाइड करा दी है, और ये हमने डायरेक्टर का नेम लिख दिया है, ठीक है, ये कॉन्टैक्ट नंबर, सारी चीज़ें हमने यहाँ पर लिख दी हैं। क्लियर है? तो मतलब कहाँ पे आईटी प्रोफेशनल में फुल टाइम चाहिए भाई, पार्ट टाइम के लिए नहीं चाहिए। नॉलेज सी प्लस प्लस का मांगा गया है जो कि लैंग्वेज होती है कंप्यूटर पे <coughs> कोर्स की। टू थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस, दो या तीन साल का अनुभव तो होना चाहिए एक्सपीरियंस। एज तीस साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, अगर तीस साल से ज़्यादा की है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते। सैलरी फाइव फिगर्स में दी जाएगी, मतलब कि मिनिमम टेन थाउजेंड दी जाएगी। कॉन्टैक्ट नंबर ये है, ठीक है, क्लियर है ना? इसकी प्रैक्टिस कर लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आगे बढ़े, अब आपका आता है एक मैट्रोमोनियल से, मतलब कि शादी विवाह से संबंधित, जो कि आपका आता है वांटेड वाला। कौन सा आता है? वांटेड वाला। अब इसका क्वेश्चन तो मैंने नहीं निकाला हुआ है, मैं आपको डायरेक्टली आंसर बता देता हूँ। क्वेश्चन में आपको सारी जानकारी दी जाएगी, मतलब कि किसको चाहिए, किस, तो मतलब कि ग्रूम वांटेड या ब्राइड वांटेड। ग्रूम वांटेड मतलब होता है वर चाहिए, ग्रूम मतलब होता है वर, क्या होता है? वर, और यहाँ पे चाहिए, तो ग्रूम वांटेड मतलब होता है वर चाहिए, और ब्राइड वांटेड मतलब होता है वधू चाहिए। क्या चाहिए? वधू। तो वर चाहिए या वधू चाहिए। तो यहाँ पर देखिए ग्रूम वांटेड का जो क्वेश्चन आएगा उसमें आपको डिटेल मिल जाएगी। यहाँ पे लिखा ग्रूम वांटेड, ठीक है, मतलब कि ये जो Advertisement निकाला हुआ है ये ब्राइड वालों ने निकाला हुआ है, मतलब कि लड़की पक्ष वालों ने निकाला हुआ है, वधू पक्ष वालों ने निकाला हुआ है। किसके लिए? ग्रूम वांटेड के लिए, मतलब कि वर चाहिए। तो देखिए well placed educated boy, educated boy चाहिए मतलब पढ़ा लिखा होना चाहिए। फॉर कल्चर्ड, फॉर मतलब के लिए, अब किसके लिए चाहिए? कल्चर्ड मतलब सांस्कृतिक, ब्यूटीफुल सुंदर है, कॉन्वेंट एजुकेटेड, कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ी हुई लड़की है, ग्रेजुएट गर्ल है, ठीक है, और यहाँ पर उसकी ये एज दी गई है, डेट ऑफ बर्थ दी गई है, नाइनटीन एट्टी वन में उसकी आ, जन्म हुआ था, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर ये फाइव फोर हाइट है, मतलब कि पाँच फीट चार इंच इसकी क्या है, हाइट है, तो यहाँ पर हाइट भी दे दी गई है, ठीक है। सेंड बायोडाटा एंड कुंडली, ठीक है, कॉस्ट नो बार, और यहाँ पर ये नेम दे दिया है, ठीक है, और ये कॉन्टैक्ट नंबर दे दिया है। तो ये किसने निकाला हुआ है? ये निकाला हुआ है एडवर्टाइजमेंट ब्राइड वालों ने, ठीक है, तो वधू वाले पक्ष ने निकाला हुआ है। डिमांड किसकी है? ग्रूम की डिमांड है, ठीक है, तो इनको वर चाहिए, ठीक है। अब इसका अपोजिट देख लीजिए, यहाँ पर ब्राइड चाहिए, मतलब कि ये वर वालों ने निकाला हुआ है कि क्या चाहिए? वधू चाहिए, तो ब्राइड वांटेड मतलब कि वधू चाहिए। अब उसके लिए वांटेड एजुकेटेड चाहिए, स्लिम होना चाहिए, टॉल होना चाहिए, ब्यूटीफुल गर्ल किसके लिए? हैंडसम टॉल स्लिम बॉय के लिए, ठीक है। यहाँ पर इसकी उनतीस साल एज हो गई है और one point one sixty seven centimetre है यहाँ पर, है ना, सेंटीमीटर में वन सिक्सटी सेवन इसकी क्या हाइट है। फाइनेंस एग्जीक्यूटिव है इन एमएनसी, मतलब मल्टीनेशनल कंपनी में। अर्ली मैरिज, जल्दी शादी करना है इनको। सेंड बायोडाटा, तो यहाँ पे अपना बायोडाटा सेंड कर दीजिए। ये हिंदुस्तान टाइम्स में यहाँ पर विज्ञापन निकाल दिया है, ठीक है। तो बस इतना आपको करना होता है, इन्फॉर्मेशन आपको देना होता है। न्यूज़पेपर आप देखेंगे क्लासीफाइड वाला न्यूज़पेपर में आपको डेमो मिल जाएगा, न्यूज़पेपर में आपने रीड किया होगा। आप आज का भी न्यूज़पेपर उठा के देखेंगे, स्पेशली संडे वाले न्यूज़पेपर को आप देख लीजिए, प्रैक्टिकल आपको न्यूज़पेपर के क्लासीफाइड वाले पेज में ये आपको प्रैक्टिकल देखने को मिल जाएगा कि प्रैक्टिकली किस तरीके से ग्रूम वांटेड या ब्राइड वांटेड वाले एडवर्टाइजमेंट न्यूज़पेपर में दिए जाते हैं। क्लियर है? क्लियर है? इनको कवर कर लीजिए। अब देखते हैं लास्ट टू लेट, मतलब कि किराए से देना है। टू लेट का मतलब क्या होता है? किराए से देना है। ये लास्ट वाला है, इसका भी एक मैं सबके सिंगल सिंगल बता दे रहा हूँ, बस एक एक आप कवर कर लीजिए, इसमें से कोई सा भी आ सकता है, ठीक है। सिंगल सिंगल कवर कर लीजिए, इससे बाहर बिल्कुल नहीं जाएगा, एक एक कवर कर लीजिए, ठीक है। टू लेट वाला मतलब कि आपको फ्लैट या फिर हाउस किराए से देना है। तो देखिए इसके लिए भी आपको आउटलाइन बना लेना है, सभी में आउटलाइन बनेगी। अब यहाँ पर हमने क्या लिखा हुआ है देखो, a newly constructed house in Arera colony Bhopal. एक न्यूली कंस्ट्रक्टेड मतलब कि अभी नया बना हुआ है, नया कंस्ट्रक्शन हुआ है, न्यूली कंस्ट्रक्टेड हाउस अभी अभी नया बना हुआ है। कहाँ पर है? अरेरा कॉलोनी में, भोपाल में। The house has two spacious bedrooms, मतलब कि हाउस में दो बड़े बड़े विशाल बेडरूम्स हैं, with attach toilet, toilets attached हैं। A big drawing room cum dining hall, एक बिग ड्राइंग रूम है, डाइनिंग हॉल भी है। Kitchen is very spacious, kitchen भी बहुत ज़्यादा विशाल है, बहुत ज़्यादा बड़ा है। एक्सपेक्टेड रेंट, रेंट कितना एक्सपेक्ट किया जा रहा है? टेन थाउजेंड, कितना? दस हज़ार रेंट एक्सपेक्ट कर रहे हैं। पीएम मतलब होता है पर मंथ, मतलब कि दस हज़ार रुपये महीना उनको चाहिए, ठीक है। यहाँ पर कॉन्टैक्ट सून लिख दिया और मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे लिख देना है, मैंने लिखा नहीं है, और अमित गौतम यहाँ पे नेम लिख देना है, ठीक है। और बॉक्स आपको बना लेना है, मैंने अभी यहाँ पे बॉक्स नहीं बनाया है, लेकिन आपको स्केल से बॉक्स बना लेना है, ठीक है। ऐसे आपको बंद कर देना है, ठीक है। ये टू लेट वाला हमारा हो गया। तो ये देखिए मैंने आपको डिटेल में एडवर्टाइजमेंट वाला टॉपिक को कवर करा दिया है। I hope आपको समझ में आ गया होगा और आपके जो डाउट्स थे वो क्लियर होंगे, जो कि आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे थे और बहुत ज़्यादा टेंशन ले रहे थे Section b को लेकर। तो Section b का जो एडवर्टाइजमेंट वाला जो टॉपिक था इसको हमने डिटेल में समझ लिया है। जी हाँ, अब ये पक्के में आपके एडवर्टाइजमेंट के और में पोस्टर आ सकता है या Notice आ सकता है, और एडवर्टाइजमेंट अगर आपका आएगा तो हंड्रेड परसेंट आपसे बन जाएगा और आपके चार नंबर पक्के हो जाएंगे, बिल्कुल चार नंबर आपको मिल जाएंगे अगर आप इस तरीके से एडवर्टाइजमेंट को डिज़ाइन करते हैं। रटना नहीं है, समझना है। तो यहाँ पर आपको समझाया गया है, आपको रटाया नहीं गया, आपको सिखाया गया है कि किस तरीके से एडवर्टाइजमेंट को डिज़ाइन किया जाता है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। हाँ, अब बात करते हैं पोस्टर के बारे में। देखिए वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा खिंच जाएगा। पोस्टर और Notice के लिए एक सेपरेट वीडियो लाई जाएगी। अगर आपके कमेंट्स आते हैं, पॉजिटिव कमेंट्स आते हैं, अगर आपकी डिमांड होती है तो हम इसका पार्ट सेकंड लेके आएंगे, जिसमें हम पोस्टर्स को कवर करेंगे और Notice को भी कवर करेंगे। इनके भी मैं आपको फॉर्मेट बताऊंगा, Notice का भी आपको फॉर्मेट बताऊंगा, किस तरीके से Notice को राइट किया जाता है, पोस्टर को किस तरीके से डिज़ाइन किया जाता है, इसके ऊपर भी एक सेपरेट वीडियो लाई जाएगी। लेकिन शर्त यह है कि आप इस वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स करके बताइए कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। हम आपके कमेंट्स का वेट करेंगे, इंतजार करेंगे। तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.